नमस्कार, Education India पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। अभी हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं MPPSC Assistant Professor के एडमिट कार्ड के बारे में। आपको इस वीडियो में बताएंगे कि कैसे आपको स्टेप बाय स्टेप हर एक सब्जेक्ट का एडमिट कार्ड डाउनलोड करना है। आपको पूरी जानकारी इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप दिखाई जाएगी। ऐसे में आप इस वीडियो को ध्यान से पूरा जरूर देखिएगा। आइए वीडियो में हम आगे बढ़ते हैं और आपको बताते हैं कि कैसे आपको एडमिट कार्ड डाउनलोड करना है। तो आपको बता दें, एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के लिए आपको अपने फोन में गूगल क्रोम या अन्य कोई भी ब्राउजर ओपन कर लेना है। ब्राउजर को ओपन करने के बाद आपको सर्च करना है Education India live dot com. आपको क्या सर्च करना है, तो आपको सर्च करना है Education India live dot com. Google में यह सर्च करते ही आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक पेज आएगा। यहां पर सबसे ऊपर वाली वेबसाइट Education India को आपको ओपन कर लेना है। वेबसाइट कुछ इस प्रकार से आपके सामने ओपन हो जाएगी। यहां पर जब आप नीचे की ओर स्क्रॉल करेंगे तो आप देख पाएंगे MPPSC Assistant Professor Admit Card 2024। आपको इस लिंक पर क्लिक करना है और इस पोस्ट को ओपन कर लेना है। पोस्ट आपके सामने कुछ इस प्रकार से ओपन हो जाएगी। यहां पर जब आप नीचे की ओर आएंगे तो देख पाएंगे MPPSC Assistant Professor Admit Card 2024 direct link. यहां पर हमने सब्जेक्ट का नाम दे दिया है और उसी के सामने एडमिट कार्ड डाउनलोड करने का डायरेक्ट लिंक आपको दे दिया है। तो आपको क्या करना है, आपको यहां पर अपने सब्जेक्ट के सामने लिखे हुए क्लिक here पर क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक पेज ओपन होगा। यहां पर आपको अपने एप्लीकेशन नंबर फिल करने हैं। अगर आप एप्लीकेशन नंबर भूल गए हैं तो प्रॉब्लम नहीं है। आपको बता दें, आपको इसी पोस्ट पर यानी कि Education India live dot com पर वापस आना है और उसके बाद यहां पर आपको सबसे नीचे की ओर स्क्रॉल कर लेना है। जैसे ही दोस्तों आप नीचे की ओर आएंगे तो देख पाएंगे इंपॉर्टेंट लिंक्स। इंपॉर्टेंट लिंक्स के अंदर आपको देखने को मिलेगा forgot application number. Forgot application number के जो सामने क्लिक here लिखा हुआ है उस पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहां पर आपको अपनी डिटेल फिल करनी है और सबमिट पर क्लिक करना है। सबमिट पर क्लिक करते ही आपको अपने एप्लीकेशन नंबर देखने को मिल जाएंगे। उन एप्लीकेशन नंबर को कॉपी करना है या फिर लिखना है और उसके बाद उन एप्लीकेशन नंबर को यहां पर आके फिल करना है। उसके बाद यहां पर आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ को इस कैलेंडर में से फिल कर देना है। अपनी डेट ऑफ बर्थ को इस कैलेंडर में से आप फिल करेंगे। उसके बाद इस वेरिफिकेशन कोड को यहां पर फिल करना है। जो भी एडिशन आपको देखने को मिल रहा है उसे आपको यहां पर कर देना है, यानी कि सॉल्व कर देना है और यहां पर आपको लॉगिन पर क्लिक करना है। लॉगिन करते ही आपके सामने आपका एडमिट कार्ड ओपन हो जाएगा। यह थी पूरी जानकारी असिस्टेंट प्रोफेसर के एडमिट कार्ड को लेकर। वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो वीडियो को आप लाइक और शेयर अवश्य करिएगा और साथ ही ऐसे ही वीडियोज और ऐसी ही जानकारियां और हर एक बड़ी भर्ती की अपडेट सबसे पहले पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिएगा। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।